So hey gamers welcome back. तो भाई क्या हाल चाल आप सभी लोगों के, आई होप यार आप सब मस्त होंगे और मज़े में होंगे। सो गाइस आज के इस वाले वीडियो में भाई मैं कहाँ गिर गया, ओके मैं ये बता रहा था कि भाई आज के इस वाले वीडियो में मैं आया हूँ यहाँ पे सॉरी हंटर के बोल रहा था मैं, ये अपना स्ट्रॉन्ग केव, ये देख सकते हो मेरे अरानियों को लेकर। और जब मैं यहाँ पे आया ना तो वो जो अपना क्या नाम है कैस्ट्रॉयड, ये भाई ऑटोमेटिकली ना टेलीपोर्ट हो गया था, वो इस साइड इस साइड टेलीपोर्ट हो गया था। जब मैं थोड़ा बाहर निकला ना तो भाई ये मेरे मेरे को फॉलो करते हुए आ गया था मेरे पीछे पीछे। और यहाँ पे मेरे पास अरानियो है सिक्स सेवेंटी टू लेवल। पिछले एपिसोड में तो आपने देखा होगा भाई कैसे फोर फिफ्टी लेवल का मैंने टेम किया था, भाई मैं अटक गया था, भाई मैं डर गया क्योंकि ऐसा ना भाई तगड़ा वाला फुल डैमेज पड़ता है। और हाँ थैंक यू सो मच भाई महबूब गेमिंग, महबूबा गेमिंग भाई, अगर नाम प्रोनाउंस करने में थोड़ा सा गड़बड़ी हो रही हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। ये मेरे को भाई समझ में आया महबूब गेमिंग, तो थैंक यू सो मच यार, आप सब comment करते हो भाई, मेरे को बहुत बहुत बढ़िया लगता है। और बाकी को भी भाई थैंक यू सो मच भाई, comment करते हो बहुत, मतलब और भी वीडियो बनाने की भाई इच्छा होती है कि चलो बनाते हैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस। सो हाँ यहाँ पर मैं आया हूँ स्ट्रॉन्ग केव, इसकी मैं लोकेशन आपको बता दूँ, लोकेशन आपको मैप खोल के दिखा दूँ। ये देखो मेरी लोकेशन, मेरे आरजी के साथ आना। और हाँ हो सके तो भाई आप असेंडेंट का फुल सेट आर्मर जैसे मैंने पहन रखा है, या फिर आपको four set armour, four set armour या नाम एक सेकंड में आपको दिखा दूँ, इनग्राम में दिखा दूँ, वो यहाँ पे रहता है फोर सेट आर्मर, जैसे कि ये वाले, ये देखो ये जो आर्मर्स है ना, ये अपनी चेस्ट प्लेट हो गया और ये पैंट हो गया, हैट हो गया, ग्लव्स और बूट्स, ये सब हो गए। ये सब आपको चाहिए होंगे अगर आपके पास असेंडेंट आर्मर नहीं है तो, ठीक है ना। बाकी मेरे पास तो असेंडेंट आर्मर है, और हो सके तो भाई आप हीलिंग पोशन भी लेकर आओ, मेरे यहाँ पे हॉट बार में देख सकते हो। एंड चलो भाई बिना किसी देरी के अपने को वापस भी आना है। मेरे इस टाइम फ़ोन की बैटरी थर्टी सेवन परसेंट है। एक सेकंड, मैंने नेट ऑफ नहीं किया, नेट बंद कर दूँ। चलो बस बिना किसी देरी के चलते हैं अंदर। आने जाने का मैं आपको दिखा दूंगा। और भाई यहाँ एंटर करने पे थोड़ा लैग, वाह गेम क्रैश हो गया लिटरली भाई। यार वहाँ पे एंटर करने पे ना लैग होता है, मैं वहीं पे जाके भाई गोल गोल घुमा दिया अपने स्क्रीन को, और वो लैग मतलब संभाल नहीं पाया मेरा फ़ोन और क्रैश मार दिया। अगर मैं डायरेक्ट अंदर जाता तो भाई बढ़िया रहता, लेकिन चलो कोई बात नहीं, हम दोबारा से कनेक्ट करते हैं, टेंशन मत लो। रिकॉर्डिंग तो नहीं बंद हो गई? ओके रिकॉर्डिंग चल रही है। मेरे को कहाँ समन करता है? ओके इंट्रो पे दे दिया भाई, चलो कोई दिक्कत नहीं भाई, अरानियों को लेके चलते हैं। चलो फिर भी गो। और मैप खोलने पे थोड़ा लैग होगा, ये हर बार का होता ही है। चलो गाइस अब हम डायरेक्टली आराम से जाएंगे बिना किसी देरी के। आपको फुल डिटेल बताने वाला हूँ कैसे आना है और कैसे जाना है। मैं इसके अंदर बहुत कम ही गया हूँ, मतलब तीन चार बार गया हूँ, लेकिन मेरे को लोकेशन मालूम है। ये देखो यहाँ पे लैग हुआ था, एंटर करने पे आपको लैग होगा ही होगा, और जैसा मर्जी Device हो तो आपको सिंपली सबसे पहले इसके अंदर आ जाना होगा बड़ी प्यार से।
चल भाई, अरे चल मेरे अरानियो, पैर में क्या हो गया? ओके मेरे अरानियो तो प्यार से जा रहा है। और हाँ, आप मेरे डायनो के नेम भी सजेस्ट कर सकते हो। ये इस बार मैंने अरानियो को पकड़ा है तो आप अरानियो के नेम सजेस्ट कर देना। और यहाँ पे देखो मैं बताना भूल गया, ये जो दो रास्ते जा रहे हैं ना, एक इस साइड वाला और एक इस साइड वाला, आप कोई भी रास्ता चुन लो। बेसिकली सब राइट में चलते हैं, तो राइट वाला बताता हूँ। ये राइट राइट जाओ तो ये देखो यहाँ पे छोटा सा पानी वाला आएगा। डिटेल है भाई, छोटे छोटे डिटेल आपको याद रखने होंगे। और ये ये देखो वही वाला रास्ता है, उधर से आओ या इधर से। और यहाँ पे आना आप, आपको एक ये छोटा सा कुछ तो एरिया दिखेगा जिसके अंदर अपना अरानियो जा सकता है प्यार से। तो आप यहाँ से ऐसे ऐसे सिंपली सीधे सीधे जाते जाओ। देखो जैसे कि मैं आ गया हूँ और यहाँ से आए, ये आपको एक नदी नदी सा दिखेगा, छोटी सी लहर। तो इसके बस जस्ट आपको पार जाना है, उस पार। देखो मैं बड़े प्यार से आ गया। यहाँ पे डायनासोर रहेंगे, अरानियो लेकर आओ, बहुत बढ़िया चीज़ है क्योंकि इस पर कोई भी डायनो अटैक नहीं करते। और हेलो भाई, <laughs> मेरे को हेलो कहने के मूड में नहीं है बिल्कुल भी। और जस्ट आप उस नदी से डायरेक्ट सामने आ जाओ तो यहाँ पे ये सैन क्रिस्टल दिखेंगे, बस इसको फॉलो करते हुए जाना। जस्ट नीचे नीचे, सीधा मत जाना। ये जो बर्फ़ के जो दिख रहे हैं ना साइड साइड में दो ये ढेर से, इसे जस्ट राइट राइट होते चलो। यहाँ पे एक ब्लू क्रिस्टल, भाई क्या हाई लेवल का डायनासोर यार। इसके बस जस्ट बगल में चुम्मियाँ देते हुए निकल जाओ यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर भी एक अनदर ब्लू क्रिस्टल, और सामने जाते जाओ प्यार से एक और ब्लू क्रिस्टल। ये मैं साइन बताते हुए जा रहा हूँ। और यहाँ पे जैसे आओगे ना, आपको सामने एक्सप्लोरर नोट दिखेगा। आई गेस वो एक्सप्लोरर नोट है। ये देखो एक्सप्लोरर नोट, उसके जस्ट आपको लेफ्ट साइड में जाना है ऐसे, और नदी पार करनी होगी आपको सिंपली। भाई बहुत ईजी है, सिंपली आपको नदी पार करनी होगी और नदी पार करते जाओ। यहाँ पे आएगा आपके पास सैंड क्रिस्टल, इसको रखो साइड में। और यहाँ सैंड क्रिस्टल के थोड़ा सा आगे जाओगे तो वो वाला साइन दिखेगा आपको, कुछ तो ऑब्लिक का होता है, तो आपको समझ जाना कि हाँ राइट रास्ते पे जा रहे हो। तो सिंपली आपको ऐसे जाना होगा, जाते जाते नीचे, अब नीचे की आ गई यहाँ पे ब्लू ब्लू क्रिस्टल, एंड आपको नीचे ही जाना होगा, बस कूदना कहीं नहीं है, ठीक है ना। नीचे जाओ रास्ते में, और यहाँ पे आ गया सैंड क्रिस्टल का इतना बड़ा सा ढेर, बहुत सारा क्रिस्टल लगा हुआ दिखेगा। तो आपको बस जस्ट जस्ट अब राइट जाना होगा। यहाँ पे एक और ब्लू क्रिस्टल चमक रही है, एंड आपको यहाँ पे जब आने के बाद ना एक और एक्सप्लोरर नोट दिखेगा, तो इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ आप राइट रास्ते पे हो, ठीक है ना गाइस। अब आपको यहाँ से इसके ऊपर जाना पड़ेगा, ये वाला चट्टान जो दिख रही है बर्फ़ का फ्लोटिंग आइलैंड, इसके ऊपर जाओ और सिंपली आपको इसके अगले वाले पे भी जाना होगा। सिंपली ऐसे करते हुए चले जाओ भाई, कोई दिक्कत बात नहीं है। और आपको अब सीधा नहीं जाना होगा, राइट साइड में, ठीक है ना, ध्यान रखना होगा।
दो दो बार हमने आए हैं दो ऐसे बर्फ़ के गोले पे, मतलब ये सेकंड वाला गोला है, फर्स्ट था सेकंड, और आपको इसी का राइट वाला, मतलब सेकंड का राइट वाला इधर आना होगा। इसके ऊपर आ जाओ सिंपली, और ऐसे जाओ आते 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 आप इसके ऊपर भी आ जाओ। ये देखो भाई चढ़ जा चढ़ जा, नहीं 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 ठंड लग रही थी। ओके आप चढ़ गए सिंपली यहाँ पे। भाई आप देख रहे हो ना ध्यान से, भाई ध्यान से करना है वाला केव, थोड़ा कॉम्प्लिकेटिव है, थोड़ा बड़ा, बहुत बड़ा ही है बाकी केव से। और आपको इसके सामने भी आ जाना होगा। भाई डायनो के कारण लैग हो रहा है। और इसके आगे वाले पे भी चले जाओ आप, बस सिंपली आप आगे जाते जाओ। यहाँ पे थोड़ा लैग ग्लिच ग्लिच हो गया, ओके बच गया मैं। आ, यहाँ पे ग्लिच भी हो सकता है। सो अब यहाँ पे तो आ गए, अब इसके आगे आगे वाले पे भी जाना होगा। तो सिंपली आपको यहाँ से आगे वाले पे भी बड़े प्यार से जाना होगा। और मेरे को ऐसे क्यों लग रहा है मेरा हेल्थ डाउन है। ओके भाई मेरा हेल्थ डाउन था, बट चलो कोई ना। यहाँ पर मैंने फूड और ये हीलिंग वाला पोशन ले लिया था। और अब आपको जस्ट उन सब के जो ऊपर थे ना बर्फ़ के से आइलैंड छोटे छोटे, उसके ऊपर से इस पार आना होगा ना राइट राइट से, तो आपको यहाँ पे ब्लू क्रिस्टल अनदर दिखेंगे, ऊपर ब्लू यहाँ पे सयान। तो यहाँ से बस बस आपको जस्ट बगल बगल से जाना होगा। ये देख लो ब्लू क्रिस्टल, एंड आपको बस इसके बगल बगल में ऐसे चलते जाना होगा। भाई कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, आपको बस बहुत इजीली ये वाला समझ जाएगा कि ऐसे आते जाओ। और यहाँ पे ब्लू क्रिस्टल अब देखना, अब इसको आपको तोड़ने की ज़रूरत होगी, यहाँ पे तोड़ना पड़ेगा आपको। और ये समझ लो कि अगर आप इसको तोड़ रहे हो ना, तो ये समझ जाओ कि भाई अच्छे रास्ते पे हो, बस सही रास्ते पे है। देखो आपने तोड़ दिया, और चाहो तो आप अपने इन्वेंट्री को खाली भी कर सकते हो, नहीं तो अरानियो उतना वेट उठा नहीं सकता। और हाँ, इसके अंदर आने से पहले भाई वीडियो एक बार फुल देख लेना। ये चीज़ चाहिए होंगे आपको बेड और लगाने के लिए स्ट्रक्चर, वुड का मत लेके आना, ना ही थैच का। आपको स्टोन या मेटल या टेक का, मतलब इन तीनों में से कोई भी चीज़ ले आओ, मैं प्रेफर करूँगा भाई आयरन का लेके आना। मेरे पास आयरन तो था मेटल, बट मैं बना नहीं पाया, तो मैंने स्टोन का बना लिया था रास्ते में ही। तो बना के ज़रूर लेके आना बेड वेड। और हाँ, ये काम वही करेंगे जो कैजुअल वाला होगा, कैजुअल नहीं तो भाई गड़बड़ हो जाएगी। और यहाँ पे एक ड्रॉप है, अगर मैं इसको लूटने आया तो भाई कोई ना कोई डायनो मेरे पे हमला कर सकता है। या फिर एक सेकंड गाइस, जल्दी लूटो। ओके ग्लव्स था किसी का तो खैर छोड़ो, बस इसको जस्ट सामने अब आपको जाना पड़ेगा। देयर वी गो, ऐसे जाते जाओ जाते जाओ। यहाँ पे सैन क्रिस्टल, ब्लू क्रिस्टल, आगे सैन, बस सिंपली आप ऐसे जाते जाओ। और यहाँ पे भाई बहुत सारे डायनोस मिलेंगे मैं भाई, जिसके कारण लग भाई सेवेंटी सेवन एट्टी लेवल का भाई यहाँ पे अब आप आ गए ना यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे एक एक्सप्लोरर नोट और आप सामने आपके नदी दिखेगी। नदी, नदी पे मत जाना, अरे भाई क्रैश मत होना। तो आपको राइट साइड लेना है, ठीक है, एक्सप्लोरर नोट के राइट साइड। भाई जस्ट आपको ऐसे जाना होगा। भाई बहुत लैग हो रहा है, बहुत लैग हो रहा है, फ़ोन भी हीट हो गया। ऐसे बस जस्ट, जस्ट आपको जाते जाना है। और यहाँ पे सैंड क्रिस्टल बहुत सारे मिलेंगे, ठीक है ना गाइस। आप ध्यान से देखना या फिर कोई आपके फ्रेंड या किसी दोस्त के फ़ोन में चला दो वीडियो और आराम से रास्ता देखते जाओ। और अब राइट साइड में ब्लू क्रिस्टल, इसके आपको लेफ्ट में जाना होगा, लेफ्ट, ठीक है ना। ओह डायनोस गायब हो गए, ओह मतलब लैग फ्री हो गया, ठीक है भाई। और नीचे वाला रास्ता उतरने का आएगा, ठीक है ना, लेफ्ट साइड में। तो आपको सिंपल बस नीचे उतरना है और इस साइड में राइट साइड में देख लो सैंड क्रिस्टल का कितना बड़ा ढेर लगा हुआ है। बस आपको ऐसे ही जाते जाने जाते जाना। ये देखो सैंड क्रिस्टल, और यहाँ पे आप जब आ गए ना तो ये वाला थोड़ा एरिया ध्यान से देखना। दो रास्ते जा रहे हैं, राइट लेफ्ट, आपको इस बार लेफ्ट में जाना है। बीच में जो रोशनी पड़ रही है ये देखो, इस रोशनी के ऊपर भी जा रहा है लेकिन ऊपर मत जाना, सीधा जाना, ठीक है। रोशनी के बीच से निकलते हुए सीधा, क्रिस्टल का ढेर दिख रहा है, बस इसी के बगल से होकर निकल जाओ, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ना। छोटे छोटे डिटेल्स ध्यान रखने होंगे आपको, ओके। और यहाँ पे आने के बाद सामने आपको सैंड क्रिस्टल आएगा, इसके आप लेफ्ट हो जाओ, ठीक है गाइस। बहुत ईजी है कि ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, बस आपको लेफ्ट जाते जाना है, जाते जाना है, टेंशन वाली बात नहीं। और आप फूड भी खाते जाना है, कहीं आपका हेल्थ कम ना हो इसलिए। आने का भी दिखाऊंगा, जाने का भी दिखाऊंगा, टेंशन मत लो। अभी तो हम फिलहाल जा रहे हैं। और यहाँ से जाते जाते ना आपको अब फिर लेफ़्ट मुड़ना होगा। लेफ़्ट मुड़ने के बाद यहाँ पे देखो एक और क्रिस्टल तोड़ने का आएगा, मतलब क्रिस्टल का एक बाउंड्री से आएगी, उसको आपको तोड़ना होगा। ये देखो, और अगर आपने क्रिस्टल तोड़ा तो समझ लेना कि आप राइट रास्ते पे हो, ठीक है गाइस। ओके, क्रिस्टल को फेंक के आप सीधा चले जाओ और यहाँ से आपको साइन दिख जाएगा ऑब्लिक वाला ग्रीन कलर का, बस इसी के सीधा जाते जाओ। आपको इधर से अब लेफ़्ट में मुड़ना होगा, मेरा लेफ़्ट, ठीक है, और मुड़ना होगा लेफ़्ट। और यहाँ पे ब्लू क्रिस्टल एंड गाइस भाई लैग हो रहा है बहुत ज़्यादा, और इसी के सीधा जाते जाओ जाते जाओ। और यहाँ पे एक और नदी वाली आएगी एरिया, नदी वाला एरिया, जस्ट आपको सिंपल इसके पार भी जाना होगा, ठीक है ना। जहाँ पे नदी आई यहाँ पे आपको पार भी जाना होगा। भाई डैमेज पड़ रहा है। ओके, यहाँ पे एक येटी खड़ा है, नहीं मुझे कोई शौक नहीं इससे पंगा लेने का। ओके, नदी पार करने के बाद आपको सैन क्रिस्टल ब्लू क्रिस्टल के बीच से गुजरते हुए जाना होगा। और यहाँ पे एक और ब्लू क्रिस्टल, वही छोटे छोटे साइन आपको याद रखने होंगे, ठीक है ना गाइस। और यहाँ पे जस्ट लेफ्ट साइड में एक चढ़ने वाला एरिया आएगा जहाँ पे ब्लू क्रिस्टल चमक रहा है, ठीक है ना गाइस। आपको बस सिंपल इसके ऊपर चढ़ना होगा।
और देख सकते हो यहाँ पे हम आ चुके हैं, सामने है आर्टिफैक्ट, दिख रहा है ना गाइस। सो और ये वाला साइन भी दिखेगा आपको, कुछ तो ये कलर टाइप का कुछ तो है, मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ अब आपको बस राइट साइड में थोड़ा सा चिपक के जाना होगा, इतना भी चिपकना मत, बस जस्ट बीच बीच में जाते जाओ। और जाते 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 भाई सिंपली आपको तो पता ही है आर्टिफैक्ट के पास ही जाते हैं ना सब, तो चलो आर्टिफैक्ट के पास। और फाइनली भाई तुम्हारा भाई आर्टिफैक्ट के पास आ चुका है। और रानियों को ध्यान से रख दो। एंड भाई यहाँ पे आने के बाद ना सिंपली आपको यहाँ पे उतर जाना है, अब कोई ख़तरा नहीं है। डायनो मेरे को तो अभी फ़िलहाल अभी समन नहीं हुए, तो जल्दी मेरे को ये फाउंडेशन वगैरह लगाने होंगे। सो वो देखो अपना आर्टिफैक्ट, और मैं यहाँ पे लगाता हूँ ना, ठीक है, इस साइड में लगाता हूँ ताकि कोई डायनो तोड़ भी ना पाए। देर वी गो, यहाँ पे मैंने लगा दिया। और अब मैं एक लगाता हूँ यहाँ पे ये, और ये भी लगा दूँ साइड बाय साइड, ये भी लगा दूँ। देर वी गो, मैंने ये भी लगा दिया। और अब लगाता हूँ एक बेड। बेड तो आई थिंक सो लग जाना, ओके लग जाएगा, लग जाएगा, लग जाए यार, ओके नाइस, बेड लग गया। मैं रूफ लगाऊँ या ना लगाऊँ, लेकिन जब लाए हैं तो भाई लगा ही देते ना, चलो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। और देर वी गो भाई, सामने अपना artifact of the strong, artifact strong का, तो चलो इसको एक्सेस करते हैं। थ्री टू वन, ओ भाई साहब आर्टिफैक्ट ऑफ द स्ट्रॉन्ग, चलो कलेक्ट करते हैं। देयर वी गो मेरा भाई, फाइनली तुम्हारा भाई आर्टिफैक्ट ऑफ द स्ट्रॉन्ग ले लिया है। और कितना मिनट लगा अपने को आने में, बहुत मिनट लग रहा है भाई, वीडियो मेरे को एडिट करके छोटा करना पड़ेगा। और सबसे पहले अब फिर से आप इसके अंदर चले जाओ, हमने बेड लगा दिया है, मेरा कैजुअल है तो बेड वही लगाना जो कैजुअल है भाई, सर्वाइवल के लिए आपको आना पड़ेगा बार बार। मैंने बेड लगा दिया, मेरा काम हो गया। अब आपको फटाफट से जाने का भी जल्दी से जल्दी दिखाता हूँ, क्योंकि वीडियो लंबी बिल्कुल भी नहीं करनी। ओके, तो जस्ट आपको अब इसी साइड अब राइट राइट मुड़ना पड़ेगा, ठीक है ना। आप बहुत टाइम से लेफ्ट लेफ्ट मुड़ रहे थे, अब राइट। ये वाला साइन देख लो, जाते टाइम खाना वाना खाते जाना। और फिर से ब्लू क्रिस्टल लेफ्ट साइड को, उसके आपको राइट साइड में जाना पड़ेगा। और अब निकलते साथ आपको राइट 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 जाना पड़ेगा, राइट में ब्लू, ठीक है गाइस। यहाँ पे सयान, ओके, वही वाला अपना पुराना येटी खड़ा हुआ है, देख लो। और अब सिंपली आपको पानी के उस पार जाना पड़ेगा। ओके, पानी के उस पार जाते ही आपको बस इसी साइड में अब राइट राइट जाना पड़ेगा, ठीक है ना। आप ऐसे मुड़ के देख भी सकते हो ताकि आप भूल ना जाओ, ठीक है गाइस। राइट राइट जाते जाओ, खाना वाना भी टाइम से खाते जाना। और ये आगे स्ट्रक्चर है ओब्लिक वाले जो भी होते हैं, और उसी के आप बस राइट राइट जाता जाओ। अब ऑपोजिट ऑपोजिट जाना पड़ेगा, आप जिस साइड से जा रहे थे अब जाते टाइम ऑपोजिट। और ये देखो अनदर ब्लू क्रिस्टल, सिंपली। यहाँ पे हमने कुछ क्रिस्टल तोड़े थे तो वाला एरिया आ गया, इसके बीच से आप गुजर जाओ सिंपली। और यहाँ पे आने के बाद ये ब्लू क्रिस्टल, सैंड क्रिस्टल, इसके ऑपोजिट जाओ। यहाँ पे एक ढेर लगा हुआ है ब्लू क्रिस्टल का। ओके गाइस, तो यहाँ से आप ऊपर अब चढ़ने का बारी आएगा और आप पीछे मुड़ के ऐसे देख भी सकते हो कि कैसे आप यहाँ से गए थे, तो उसी से आपको अंदाज़ा थोड़ा ख्याल आ जाएगा, याद आ जाएगा। तो आप सिंपली ऐसे सामने जाते जाओ जाते जाओ। ये देखो ब्लू क्रिस्टल दिख रहा है और सामने स्ट्रक्चर ये कुछ तो दिख रहा है। ओके गाइस, और आपको इसका ऑपोजिट जाना होगा, ठीक है, ऑपोजिट। यहाँ पे कुछ डायनोस खड़े हुए हैं और इसको खड़े रहने दो भाई, क्या जा रहा है, खड़ा है खड़ा है, अपने क्या है। और हाँ, मैनुअल सेव कर लेना ज़रूर से, मेरे को भी अभी भी याद आई है। और ये वीडियो में वॉइस ओवर एक्स्ट्रा नहीं कर रहा, साथ के साथ वॉइस ओवर और वीडियो भी रिकॉर्ड हो रही है। और ये देखो वही वाला एरिया, यहाँ पे बहुत सारा क्रिस्टल जो चमक रहा है और यहाँ पे वही रोशनी। इसके अब आपको सीधा क्रिस्टल के सामने जाना है, जहाँ पे क्रिस्टल दिख रहा है वहाँ पे जाओ। और क्रिस्टल पे जाने के बाद आप राइट मुड़ जाओ। राइट मुड़ने के बाद थोड़ा सा लेफ्ट और ऊपर चढ़ने का रास्ता आपको दिख जाएगा बड़े ही प्यार से। और माफ़ी चाहता हूँ अगर आपको नॉइस आ रही हो तो, ठीक है गाइस। और अब आपको ऊपर जाना होगा और सामने दिख रहा है आपको blue crystal, there you go, उसके ऑपोजिट चले जाओ, ठीक है गाइस, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऑपोजिट चले जाओ। और यहाँ पे सैंड क्रिस्टल आ गया, इसी के बस जस्ट साइड बाय साइड जाते जाओ जाते जाओ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पे बहुत सारा सैंड क्रिस्टल और गेम लैग होता हुआ। और यहाँ पे हमने फिर से क्रिस्टल तोड़े थे तो यहाँ पे हम आ गए हैं। और ये देखो सामने वही नदी आ गई बड़ी सारी और एक्सप्लोरर नोट, तो इसके बस ऑपोजिट आप चले जाओ लेफ्ट साइड, ठीक है ना गाइस, मेरा लेफ्ट हो गया। और सामने जाते जाओ, यहाँ पे ब्लू क्रिस्टल, इसके भी ऑपोजिट जाओ। और ये तो रास्ता पता ही है, इसके अलावा तो आप कहीं जा भी नहीं सकते, तो सीधा चलते जाओ, ठीक है, जाते जाओ जाते जाओ जाते जाओ। भाई बहुत ही ईजी है, मानो आप अगर एक बार कर लिए ना आपको ईजी लगेगा कि। और अब आपको इधर से लेफ्ट लेफ्ट को चिपक के जाना पड़ेगा थोड़ा सा। ये आ गया वही आइलैंड वाला एरिया। भाई मेरा ऐसे क्यों लग रहा है हेल्थ जा रहा है, एक बोतल पी लेता हूँ। आपको ये बनाना पड़ेगा भाई, हीलिंग पोशन भी बना के लेके आना। और आप जस्ट आप सिंपली नीचे उतरते जाओ, ठीक है गाइस, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, उतरते जाओ उतरते जाओ, स्टेमिना भी ध्यान रखना। एंड यहाँ से उतरे तो सामने आपको एक छोटा सा वही बर्फ़ का आइलैंड मिलेंगे, इसके ऊपर सिंपली आपको चढ़ना पड़ेगा। देर वी गो, इसके ऊपर चढ़े और अब आपको इसके अगले वाले पे भी जाना पड़ेगा। सो भाई साहब डैमेज देते हैं ये वाटर। ओके, इसके सामने वाले पे भी जाओ, वाटर डैमेज दे रहा है, एक बोतल और पी लूँ मैं। और अब यहाँ पे इसके सामने वाला, ये देखो इस आइलैंड को छोड़ के इसके सामने वाले पे भी जाना पड़ेगा।
देर वी गो, यहाँ पे मैं बड़े प्यार से आ गया हूँ। और इसके सामने वाले पे भी जाओ, ये देखो कोने कोने से ज़्यादा जाना, अगर बीच से जाओगे तो मर भी सकते हो आप। और लैग हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, इसके सामने वाले पे भी चले जाओ। जैसा जैसा मैं जा रहा हूँ वैसे वैसे आप जाते जाना। और सामने एक्सप्लोरर नोट दिख रहा है, बस उसी के जस्ट चले जाओ। हीलिंग पोशन का मेरा तो यहीं तक काम था, एक पी लेता हूँ एक्स्ट्रा, जब है तो पी लेता हूँ। और उसके बाद आपको बस इसके राइट साइड में जाते जाना है, ऊपर चढ़ने के एरिया। अब पास आ चुका है अपना केव निकलने वाला रास्ता, ज़्यादा भी दूर नहीं रहा। और अब यहाँ से आपको लेफ़्ट हो जाना है, लेफ़्ट के साइड ऊपर चढ़ते जाओ, ऊपर से आपको रोशनी दिखेगी। अब जाओ सिंपली राइट साइड ऊपर, ब्लू क्रिस्टल साइन को याद रखना, ठीक है गाइस, बाकी आप भूल ना जाओ, इसलिए मैं साइन बताता जा रहा हूँ। यहाँ पे थोड़ी चमक दिखेगी आपको। और लेफ़्ट साइड में सैन क्रिस्टल, उसके बीच से गुजरते हुए जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे आ गया अपना नदी, ये फ्लोटिंग ये कुछ तो हो रही है, झरना से गिर रहा है। उसके बस सामने जाओ और यहाँ पे सैन क्रिस्टल लगा हुआ है ना, और ये रहा अपना एक्सप्लोरर नोट। इसी के सामने वो वाला जो ब्लू क्रिस्टल दिख रहा है, आपको जूम करके दिखा दूँ, वो वाला सामने, बस उसी पे आपको जाना होगा आइलैंड पे, ठीक है गाइस। सिंपली आपको जाओ जल्दी से जल्दी, बस यहाँ पे आप जाते जाओ। और ओ भाई क्रैश नहीं होना बस गेम, भाई फ़ोन बहुत हिट हो चुका है लिटरली। अब आपको सीधा जाते जाना है, जाते जाना है। यहाँ पे ब्लू क्रिस्टल, सैन क्रिस्टल, उनके बीच में से गुजरते जाओ, ब्लू क्रिस्टल अनदर। अब थोड़ा सा राइट साइड में जाओ, ऊपर चढ़ने का रास्ता, एंड जाते जाओ जाते जाओ भाई, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इतना प्यार से समझा रहा हूँ भाई, बस समझ जाओ, ठीक है ना। और यहाँ पे आप, आप आ चुके हो तो इसको आपको नदी पार करनी पड़ेगी, ठीक है ना गाइस, नदी पार करनी पड़ेगी। ये देखो सैंड क्रिस्टल, उधर मत जाना, इस साइड जाना, ठीक है। बड़ा सा ब्लू क्रिस्टल है, उसके बगल में जो एक छोटा सा रास्ता दिख रहा है, सिंपली ऐसे चले जाओ, ठीक है। बस यहाँ पे आ गए, लेफ्ट साइड मुड़ो, देर वी गो, वही नीचे वाला एरिया जो थोड़ा सा पत्थर नीचे से मुड़ा हुआ है। और यहाँ पे आने के बाद आप इस साइड भी जा सकते हो, उस साइड भी जा सकते हो। मैं आते अंदर एंटर होते टाइम उस साइड से आया था, तो मैं इस साइड से जाऊंगा ताकि आपको कोई गलतफहमी ना हो कि रास्ता कैसा है, ठीक है ना गाइस। अब आपको सिंपली ऐसे जाना पड़ेगा। ये देखो यहाँ पे बड़े ही प्यार से जाते जाओ, वही रास्ता आ गया। आप इधर से एंटर करो या इधर से, बात एक ही है। तो यहाँ से आप एंटर मतलब निकलने वाला बाहर निकल जाओ। और सिंपली अब तो आपको कहीं जाना ही नहीं है, आपको पता ही है कौन सा रास्ता होता है बाहर निकलने वाला। सो गाइस ये देखो, और थोड़ा सा लैग दिखते जाना, और मेरा आरजी और कैस्ट्रोहेड दिख चुका है, थोड़ा सा यहाँ पे लैग होगा। और देर वी गो, मैं अपने अरे नो सॉरी रानियों को लेकर सिंपली केव से बाहर निकल चुका हूँ। देर वी गो मेरे भाई, मेरे को मिल चुका है थोड़े से एक्सपी पॉइंट जो कि मेरे को ज़रूरत नहीं थे। मैं अपने रानियों को एक्सपी पॉइंट देना चाहता था, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे रानियों को एक्सपी पॉइंट मिला नहीं। और भाई केव से निकलते टाइम ये देखो भाई, यहाँ पे कंकाल कंकाल तो नहीं है, कोई बर्फ़ से जम चुका है कोई प्लेयर, ऐसा आपको दिख जाएगा। तो सिंपली भाई तुम्हारे भाई ने कर लिया था बहुत ही easy peasy cave complete. Okay guys, बहुत ज़्यादा इजी केव है, बहुत ज़्यादा। वीडियो को फुल वॉच करोगे आपको पूरा समझ में आ जाएगा। भाई मैंने एक एक डिटेल बताई है आपको, देख सकते हो रात हो रही है। सो बस यार भाई जैसा कि आपने देखा भाई हमने स्ट्रॉन्ग केव कर लिया है। और आर्टिफैक्ट ट्रिब्यूट करने चले या ना करें, एक सेकंड पहले इसके अंदर देख लो, इसको मैं टीपी मरवा दूंगा ना, टीपी कर दूंगा, थोड़ा सा खाना रख दूँ। और चलो मैं अपने आरजी को लेकर चलता हूँ, अपने अरानियों को भी लेकर रेड ओब्लिक पे, ठीक है। रात हो रही है, आपको दिन को मिलता हूँ रेड ओब्लिक पर, तब तक डे भी हो जाएगा और ओब्लिक पर भी हम पहुँच जाएंगे इजी पीजी। तो चलो गाइस सीधा मिलते हैं आपको डे होने के टाइम पे ओब्लिक पे। सो गाइस दो घंटे उड़ने के बाद और यहाँ पे एक रैप्टर आ चुका है, इनकी ऐसी की तैसी, रैप्टर पंगे ज़्यादा लेता है। सो, मैं क्या बता रहा था कि हाँ दो घंटे उड़ने के बाद, दो घंटे लगातार उड़ने के बाद यहाँ पे मैं आ चुका था रेड ऑब्लिक पे और मैं यहीं पे सो गया था आके। और मेरे को नहीं पता था कि यहाँ पे एक रैप्टर आएगा और मेरे आरजी को टपकाने लगेगा, टपली मारने लगेगा। सो, खैर ये वाला स्ट्रॉन्ग केव मेरे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है कि भाई इसमें अपने को मिलता है कंपाउंड वो बना बनाया और असेंडेंट वाला, ठीक है ना गाइस, और दस एम्बर मिलते हैं आपको। सो गाइस यहाँ पे तो मैं रेड ओब्लिक पे आया हूँ और चलो ट्रिब्यूट करते हैं आर्टिफैक्ट को। देर वी गो. यहाँ पे एक म्यूज़िक आएगा, उसको भाई मैं बंद करने की कोशिश करूँगा, लेकिन एक सेकंड मैं यहाँ पे यही बंद करता हूँ ना साउंड, क्या दिक्कत है। चलो यहाँ पे मैंने ट्रिब्यूट कर लिया, आर्टिफैक्ट गया ऊपर, ओके अब फिर से नीचे धड़ाम से गिरेगा। इन्वेंट्री खोल के देख सकते हो बट मैं वो नहीं देखना चाहता। ओ भाई फाइनली फाइनली दस एम्बर मिल चुके और कंपाउंड वो भी मिला है और स्कूबा टैंक का, स्कूबा मास्क, गैस मास्क आपको मिल जाएंगे भाई दस एम्बर। वो भाई आपको सामने वो रिवॉर्ड भी मैं शो लगवा दूंगा, मतलब शो करवा दूंगा क्या क्या मिलता है आपको। और मेरे पास थर्टी थ्री एम्बर थे, ठीक है ना गाइस, थर्टी थ्री तो I think so forty three हो गया होगा। देयर वी गो मेरे भाई, फोर्टी थ्री एम्बर, दस एम्बर मेरे को यहाँ से मिल चुके हैं। और असेंडेंट वाला ये देखो, ड्यूरेबिलिटी कम है, डैमेज ठीक ठाक है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। और ये देखो स्कूबा टैंक, भाई इससे अपनी वाटर जर्नी स्टार्ट हो सकती है, बट हम वो बाद में एक एपिसोड मतलब उसका अलग से बनाएंगे, पहले ओवर वर्ल्ड का ओवर का कर लेते हैं सारा काम, ठीक है ना गाइस।
तो देख सकते हो भाई कंपाउंड बो अपनी मिल चुकी है और मेटल के एरो एप्पल लगा सकते हो यहाँ पे, बहुत पावरफुल होते हैं। सो गाइस चलो आपने जैसा कि देखा भाई इस वाले वीडियो में हमने भाई कंप्लीट किया स्ट्रॉन्ग केव। आपको अगर अच्छे से डिटेल नहीं पता है तो देख लेना, आराम से देख लेना वीडियो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। धीरे धीरे स्टॉप करके भी देख सकते हो, सब कुछ मैंने अच्छे से डिटेल में बताया। सो चलो गाइस बस आज के वाली वीडियो यहीं तक रखते हैं। मैं मिलूंगा आपसे न-, अगले नेक्स्ट किसी ऐसे खतरनाक ही शानदार सी वीडियो में। और हाँ, thank you so much Mehboob gaming और बाकी भाई लोग, so shout out to you भाई जो आप देते हो, तो शाउट आउट दे दिया भाई आप सबको। सो चलो आप भी comment करो आर्क वाले वीडियो पे, comment जो करेगा वो अगले आर्क वाले जो एपिसोड में लाऊंगा उसमें आपको शाउट आउट दे दूंगा, तो थैंक यू सो मच भी बता दूंगा। और जो माइनक्राफ्ट में comment करेगा भाई उसका माइनक्राफ्ट में मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो चलो बस आज की वाली वीडियो यहीं तक रखते हैं। तो मैं मिलूंगा आपसे अगले नेक्स्ट किसी ऐसी खतरनाक सी शानदार सी वीडियो में। तब तक के लिए love you all, bye bye and thanks for watching.